हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Apni Pathshala चैनल में। ये वाला video I B P S S O I T का जो अपकमिंग exam है सेवन्थ, उसके बारे में बनाया गया है। उसके लिए आपको प्रिपेयर क्या क्या कर लेना है और उसके अंदर क्या क्या चीज़ें नई ऐड की गई हैं, तो ये सारा डिस्कशन हमने इस वीडियो में किया है। चैनल अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, क्योंकि हम आगे आने वाले टाइम में I B P S S O I T के लिए एक स्पेशल कोर्स स्टार्ट करने वाले हैं। नोटिफिकेशन इनेबल कर लीजिएगा ताकि जो वीडियो जो भी हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ये वाला वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ देखते हैं कि I B P S S O I T जो है अपकमिंग exam, उसके अंदर नया क्या है। तो यहाँ पे आप लोगों को पता भी होगा, काफ़ी सारे लोगों ने आई बी पी एस का कैलेंडर देखा होगा। तो यहाँ पे बेसिकली किया क्या गया है कि I B P S S O I T का जो exam होना है, पहले सिंगल एक exam हुआ करता था, लेकिन अब इसके दो पार्ट कर दिए गए हैं। प्रीलिमिनरी पार्ट होगा आपका, प्री पार्ट होगा मन, और मेंस पार्ट होगा। प्री के अगर हम एग्जाम डेट की बात करें तो ये टेंटेटिव डेट दी हुई है आई बी पी एस की जो ऑफिशियल साइट है, वहाँ पे जो आई बी पी एस का कैलेंडर है उस पर ये ऑफिशियल डेट दी हुई है thirty December and thirty first December two thousand seventeen, और मेंस की डेट दी हुई है twenty eight of January two thousand eighteen. यहाँ पे अगर हम बात करें कि प्री exam के अंदर क्या होगा, तो प्री exam वही होगा जो बाकी के बैंक एग्जाम्स का होता है, जिसके अंदर आपका रीजनिंग रहेगा, मैथ्स जो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है आपका वो रहेगा, और उसके अलावा रहेगा इंग्लिश। ये क्वालिफाइंग नेचर का होगा। उसके बाद आपका जो मेंस होना है, ये मेंस सिर्फ और सिर्फ प्रोफेशनल नॉलेज वाले पार्ट का होना है। मार्क्स इसके अंदर कितने होंगे ये अभी डिसाइड नहीं किया गया है, तो ये हो सकता है आगे आने वाले टाइम में आई बी पी एस अपनी वेबसाइट पे इसको लॉन्च कर दे, वेबसाइट पे नोटिफिकेशन डाल दे। ये चीज़ बस ध्यान रखिएगा कि इसके दो पार्ट होने हैं। पहला प्री पार्ट होगा जो क्वालिफाइंग नेचर का है, इसके मार्क्स ऐड नहीं होंगे, और दूसरा मेंस जो है ये होगा सिर्फ और सिर्फ आपका प्रोफेशनल नॉलेज पार्ट का। तो ये तो वो है जो नई चीज़ें I B P S S O I T जो सेवन आने वाला है उसके अंदर ऐड की गई है। अब बात ये आती है कि इसके लिए प्रिपरेशन क्या की जाए। अच्छा, पहले अगर आप लोगों ने I B P S S O I T दिया होगा तो आप देख रहे होंगे कि पिछले दो साल से लास्ट टू इयर्स के पेपर अगर हम देखें तो पेपर का जो लेवल है वो बिल्कुल बदल दिया गया है। पहले पेपर जो रहा करता था वो रहा करता था आपका थियोरेटिकल बेसिस, लेकिन अभी जो आपका पेपर है वो हो चुका है पूरा का पूरा प्रैक्टिकल बेसिस। प्रैक्टिकल के साथ में वो चीज़ें जो जनरल लाइफ में आप लोग यूज़ में लेते हैं, जैसे एग्जांपल अगर हम लोग लें कि एंड्रॉयड में काफ़ी सारे लोग हैं जो स्क्रीनशॉट वगैरह लेते हैं, या फिर एंड्रॉयड के रूटिंग विंडो जो ओपन करते हैं तो उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछ लिया गया था। तो काफ़ी सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो जनरल लाइफ के हैं, काफ़ी सारे क्वेश्चंस ऐसे थे जो प्रैक्टिकल थे, ओरेकल वगैरह के क्वेश्चन वहाँ पे पूछे गए थे, जावा वगैरह के क्वेश्चन वहाँ पे पूछे गए थे। तो इसके लिए हम लोग ऐसा करेंगे कि लास्ट ईयर का जो पेपर है उसका पूरा का पूरा डिस्कशन हम एक अलग से वीडियो बना के उसका डिस्कशन हम लोग डाल देंगे, जो अलग अलग शिफ्ट में exam हुआ था उसका। इस वाले वीडियो के अंदर हम लोग देख लेते हैं कि आपको प्रिपेयर क्या क्या कर लेना है।
इंपॉर्टेंट टॉपिक हम यहाँ पे खाली डिस्कस कर रहे हैं। पहले भी हम लोगों ने टॉपिक वाइज जो एक वीडियो था वो अपलोड किया था, तो उसका लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगा। उसके अंदर कुछ चेंजेज नहीं है, ये तो बेसिक चीज़ें हैं, मतलब जो आपको पढ़नी ही पढ़नी है, तो वो वीडियो आप एक बार देख लीजिएगा। इस वाले वीडियो के अंदर उसके अलावा क्या आपको देख लेना है या फिर क्या आपको प्रिपरेशन करनी है वो हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। अलग से एक वीडियो हम बना के डालेंगे कि जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे वो थोड़े आगे आने वाले टाइम में हम लोग अपलोड कर देंगे रेगुलर बेसिस पे। सबसे पहले अगर हम देखें तो कंप्यूटर नेटवर्किंग, कंप्यूटर नेटवर्किंग में अभी तक के जो पेपर्स हुए हैं उनमें अगर हम देखें तो उसमें आईपी एड्रेसिंग वगैरह जनरली पूछा जाता है, लेकिन लास्ट ईयर के जो पेपर की हम बात करें तो वहाँ पे नेटवर्क सिक्योरिटी वाला पार्ट थोड़ा ज़्यादा था। वहाँ पे जो क्वेश्चंस पूछे गए थे वो नेटवर्क सिक्योरिटी वाले थे। नेटवर्क सिक्योरिटी में देखो क्वेश्चन अब कहाँ कहाँ से बन सकते हैं। फायरवॉल आपका यहाँ पे हो सकता है, फायरवॉल। उसके अलावा फायरवॉल के अलावा आपके यहाँ पे हैकिंग टूल्स वगैरह हो सकते हैं, जो आपका इंक्रिप्शन डिक्रिप्शन है वो हो सकता है। कंप्यूटर नेटवर्किंग के अंदर बेसिकली आपको जो देख लेना है वो है आपका आईपी एड्रेसिंग। आईपी एड्रेसिंग जो है वो और राउटिंग एल्गोरिथम। तो इसके जो वीडियोज है ये हम लोग अपलोड कर चुके हैं, आप उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। उसके अलावा जो नए अपडेटेड वीडियो होंगे वो भी हम कोशिश करेंगे जल्दी अपलोड करने की। आईपी एड्रेसिंग के अंदर जो है वो क्लास फोर और क्लासलेस CIDR जो आपकी होती है क्लासलेस इंटरडोमेन राउटिंग, तो ये भी आपको देख लेनी है, क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए थे। नेक्स्ट जो है आपका DBMS, ये जो दो टॉपिक है ये फेवरेट टॉपिक है जो IBPS SOIT के अंदर जनरली पूछे जाते हैं। DBMS के अंदर जो क्वेश्चंस लास्ट ईयर पूछे गए उन क्वेश्चंस का लेवल अगर हम देखें तो वो क्वेश्चंस बेसिकली थे आपके SQL रिलेटेड, क्वेरीज बेसिस पे थे, या आपको एक सिनेरियो दे दिया गया था उसके बेसिस पे आपको आंसर देना था। तो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम जो है इसके अंदर बेसिकली क्वेश्चन जो है वो नॉर्मलाइजेशन फॉर्म से पूछे जाते हैं। उसके अलावा अगर हम बात करें तो टेबल स्ट्रक्चर जो होता है उस पर पूछ लिए जाते हैं। कीज जो होती है प्राइमरी पब्लिक प्राइमरी की होती है आपकी, फॉरेन की वगैरह होती है, कैंडिडेट की है, तो उन पर क्वेश्चन जनरली यहाँ पे पूछ लिए जाते हैं। तो DBMS के कुछ वीडियो जो है वो हम लोगों ने अपलोड कर दिए हैं, आपको मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट आप लोग एक बार चेक कर लीजिएगा अगर आप IBPS SOIT की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वीडियोज़ की जो प्लेलिस्ट है वो प्लेलिस्ट आप देख लीजिएगा, वहाँ पे नेटवर्किंग और DBMS के काफ़ी सारे वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट आता है आपका डेटा स्ट्रक्चर। डेटा स्ट्रक्चर में जो भी क्वेश्चन है वो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आते हैं आजकल। प्रैक्टिकल क्वेश्चन की जैसे हम बात करें कि आपने जैसे स्टैक इंप्लीमेंटेशन की बात करें या फिर क्यू है, क्यू की बात करें या फिर हम ट्री ट्री वगैरह की बात करें तो उसके जो क्वेश्चंस हैं वो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे नहीं जाते। उसके अलावा यहाँ पे क्वेश्चंस जो पूछे जा सकते हैं वो क्वेश्चन मान लीजिए आपसे पूछ लिया गया कि डेटा स्ट्रक्चर आपको दे दिया गया, उसके अंदर चेंजेस कुछ किए गए और आपसे एक डायनामिक बना के क्वेश्चन पूछ लिया गया। उसके अलावा आप ये ध्यान रखिएगा कि डेटा स्ट्रक्चर के अंदर मेन जो है वो आपकी सॉर्टिंग एंड सर्चिंग एल्गोरिथम्स हैं, तो वो एक बार अच्छे से देख लीजिएगा।
नेक्स्ट है आपका सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग। सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग जो है यहाँ पे करंट सिनेरियो से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन हो सकता है कि टेस्टिंग वगैरह से पूछ लिया जाए, या फिर हो सकता है कि ई कॉमर्स वेबसाइट से रिलेटेड पूछ लिया जाए, या फिर जो अभी डेटा हैंडलिंग की बात आ रही है सॉफ्टवेयर उसके लिए कैसे मेंटेन किए जाते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें कि आपका जो क्वेश्चंस लास्ट ईयर पूछे गए थे वो सैप वगैरह पे पूछे गए थे, या फिर ईआरपी जो आपका होता है enterprise enterprise resource and planning, उसके ऊपर क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो यहाँ से क्वेश्चंस वो वाले पूछे जा सकते हैं। उसके बाद आपका आता है computer architecture and micro processor. Computer architecture और माइक्रो प्रोसेसर के जो क्वेश्चंस हैं, ये वाले जो क्वेश्चंस हैं ये काफ़ी अब कम आने लगे हैं। बेसिकली जो क्वेश्चंस है वो करंट सिनेरियो वाले ही होते हैं, लेकिन कंप्यूटर आर्किटेक्चर और माइक्रो प्रोसेसर की अगर हम बात करें तो इसके बेसिक बेसिक क्वेश्चंस आप लोग देख सकते हैं। ज़्यादा डीप में यहाँ से क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते। क्वेश्चंस बस यहाँ से बनते हैं आपके मेमोरी मैनेजमेंट से रिलेटेड, या फिर आपके क्वेश्चंस बनते हैं वर्चुअल मेमोरी या फिर कैश मेमोरी वगैरह हुई, वहाँ से आपके क्वेश्चंस इसमें जनरली पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम में अभी तक जो क्वेश्चंस आते थे वो आपके या तो विंडोज़ तक विंडोज़ तक हुआ करते थे, लिमिटेड थे, या फिर लिनक्स तक लिमिटेड थे। लेकिन अभी क्या किया गया कि लास्ट ईयर की अगर हम बात करें तो एंड्रॉयड और आईओएस जो आपका एप्पल का ऑपरेटिंग सिस्टम होता है आईओएस, इन पे क्वेश्चंस पूछे गए। तो यहाँ पे भी आपको क्वेश्चंस देख लेने हैं कि एंड्रॉयड के अंदर एपीआई जो होती है वो क्या होती है, या फिर एंड्रॉयड के वर्जन वगैरह कौन से हैं, या फिर क्या क्या इनके अंदर फीचर्स हैं, कैसे इनकी एप्लीकेशंस बनाई जाती है, एप्लीकेशंस का फाइल टाइप क्या होता है, उनका डीबगिंग वगैरह कैसे होती है, ये सारे के सारे क्वेश्चंस, इन पे क्वेश्चंस अब बन सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम देखें तो नेक्स्ट है आपके कंप्यूटर स्टैटिक एंड हिस्ट्री। ये वो वाला पार्ट है जिसके question IBPS PO, IBPS clerk वगैरह में बेसिकली पूछे जाते हैं। मतलब बैंक का सबसे इजी वाला पार्ट जिसको कहा जाता है कंप्यूटर्स। अगर आप इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं तो ये आपके लिए इजी वाला पार्ट होता है, जिसमें हिस्ट्री वगैरह आ जाती है। कंप्यूटर की स्टैटिक जीके है, जैसे मेमोरी मैनेजमेंट हुआ, मेमोरी के टाइप हुए, मेमोरी यूनिट्स हुई, वो सारे का सारा पार्ट इसके अंदर आ जाता है। उसके अलावा इसी के अंदर आपका होता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड वगैरह। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो लिनक्स कमांड। लिनक्स कमांड के इस ईयर की अगर हम बात करें कि आपका जो I B P S P O six हुआ था उसके अंदर फोर क्वेश्चंस थे आपके लिनक्स कमांड के। उसके अलावा ओरेकल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और इथिकल हैकिंग जो है इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो ये तो एक बेसिक इंट्रोडक्शन है कि ये ये पार्ट आपको कवर कर लेने हैं। इनके सब पार्ट क्या है वो आप वीडियो पुराना वाला चेक कर लीजिएगा, क्योंकि उसके अंदर कोई चेंजेस नहीं है, वो तो बेसिक है ही, आपको वो तो प्रिपेयर करना ही करना है। उसके अलावा जो नए पार्ट हैं वो अच्छे से यहाँ पे देख लीजिएगा। प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेज जो है उसमें सी प्लस प्लस और जावा आपको अच्छे से कर लेनी है। जावा के जो क्वेश्चन थे फोर क्वेश्चन के करीब IBPS जो SOIT हुआ था सिक्स, उसके अंदर पूछे गए थे। जावा के क्वेश्चंस फोर थे, लिनक्स के क्वेश्चन भी वहाँ पे फोर थे। कमांड बेसिकली पूछी गई थी, एज इट इज क्वेश्चन पूछे गए थे, जावा में भी एज इट इज क्वेश्चन थे, उसके अलावा एसक्यूएल से रिलेटेड क्वेश्चन थे। तो ये तो था कि आपको क्या क्या टॉपिक है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्या क्या टॉपिक आपको पढ़ लेने हैं अच्छे से। पुराना वाला वीडियो ज़रूर से देख लीजिएगा, उसको देखना ना भूलिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। हम लोग नेक्स्ट जो वीडियोज़ होंगे उसके अंदर जो लास्ट ईयर के क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको डिस्कस करेंगे। उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनको रेगुलर बेसिस पे हम लोग अपलोड करते रहेंगे। एक सीरीज हम लोग स्टार्ट करने का सोच रहे हैं कि IBPS SOIT के लिए एक सीरीज हम लोग स्टार्ट कर दें, ताकि जो लास्ट ईयर क्या था कि हम लोगों ने जब चैनल स्टार्ट किया था तो काफ़ी कम स्टूडेंट्स को पता था इस बारे में। अब हो सकता है कि ज़्यादा स्टूडेंट्स हमसे जुड़े। और थैंक यू आप सभी लोगों को जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया है चैनल, और जो लोग अभी नए जुड़े हैं वो चैनल सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन आप लोग इनेबल कर लीजिए बेल आइकन को दबा के, ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। कोई सजेशन अगर आपका हो तो आप सजेशन कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, कोई क्वेरी हो तो वो भी आप पूछ सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और दोस्तों के साथ में फ्रेंड जरूर शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स के साथ में, ताकि उन लोगों को पता लगे इस चैनल के बारे में, या फिर वीडियो जो है वो आप जैसे भी आपको लगते हैं तो वीडियोज़ कमेंट करके हमको ज़रूर बताइएगा। Thank you.